वन एक्सरसाइज 6.5 का क्वेश्चन नंबर टू है और ये बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है। मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ, ये कोई भी क्वेश्चन करने से पहले आप इसके थ्योरम जरूर देख लेना। थ्योरम का वीडियो का लिंक इस वीडियो में मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप पहले थ्योरम जरूर देख लेना क्योंकि बिना थ्योरम का आपको ये सब क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा। तो देखो क्वेश्चन को रीड कर देता हूँ। इसमें कह रहा है जो P Q R is a triangle, P Q R एक ट्रायंगल है, मैंने यहाँ पर ट्रायंगल बना लिया है। कह रहा है राइट एंगल एट पी, मतलब पी पर जो है वो राइट एंगल है, तो पी यहाँ पर हो जाएगा और क्यू मैं यहाँ लिख देता हूँ और आर यहाँ पर लिख देता हूँ। कहीं भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ भी क्यू लिख सकता हूँ, यहाँ भी आर लिख सकता हूँ। तो इसमें पी कह रहा है जो पी जो है राइट एंगल पे था, तो मैंने यहाँ पर पी, ये राइट एंगल होता है यहाँ पर, है ना, तो ये राइट एंगल हो गया और क्यू और आर मैंने लिख दिया। कह रहा है M is a point on Q R, ये क्यू आर पर एम कोई एक पॉइंट है, ठीक है, एम कोई एक पॉइंट है on Q R such that P M perpendicular to Q R, ये जो पी एम ये परपेंडिकुलर है क्यू आर पर। तो मैं क्या करता हूँ, इसे भी ड्रॉ कर लिख ज्वाइन कर देता हूँ। तो मैंने ये रहा ज्वाइन कर दिया और ये कह रहा है ये परपेंडिकुलर है, ठीक है, मतलब ये 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। Such that P M perpendicular Q R, तो शो that आपको शो करना है पी एम का square equal to Q M का square Q M into M R, ठीक है। तो देखो इसमें अब लिखने का, इसको बनाने का तरीका क्या है। सबसे पहले आप लिख दो गिवन, गिवन है जो P Q R is a triangle और right angle at P, P पर राइट एंगल है and P M perpendicular to Q R, इतना दिया हुआ है। तो टू शो या टू प्रूफ, टू प्रूफ करना है आपको, क्या प्रूफ करना है, पी एम का square equal to Q M into M R, ठीक है, ये आपको शो करना है। तो बहुत ही इजी सा कॉन्सेप्ट है ये भी। अब हम यहाँ से आते हैं प्रूफ पे, ठीक है, प्रूफ पे हम आते हैं। इसमें क्या करना है, तो गाइज आपने एक चीज पढ़ा होगा Theorem 6.7, 6.7 में ये कहता है जब भी कभी कोई ट्रायंगल अगर यहाँ पर 90 डिग्री से अगर इसमें परपेंडिकुलर ड्रॉ होता है तो ये दोनों ट्रायंगल और ये इसमें जितने भी टोटल तीन ट्रायंगल्स बन रहे हैं वो आपस में सिमिलर हो जाता है, ठीक है। तो हम लिखेंगे यहाँ पर we know that, we know that triangle, we know that triangle Q M P, triangle Q M P जो है वो सिमिलर हो जाएगा ट्रायंगल आर एम पी का, आर एम पी का, आर एम पी का, ठीक है। ये दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएगा, ये सिमिलर हो जाएगा। और ये क्यों होगा, क्योंकि बाय Theorem 6.7, Theorem 6.7 से। आप यहाँ पर Theorem 6.7 मत लिखना है, पूरा स्टेटमेंट लिखना है यहाँ पर। देखो आपने पढ़ा था Theorem 6.7 में, जब भी कभी ये ऐसा ट्रायंगल हो और 90 डिग्री से वर्टेक्स यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रॉ होता है तो ये दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर हो जाता है और ये दोनों ट्रायंगल बड़े वाले ट्रायंगल का भी सिमिलर होता है। तो अभी हमें इन दोनों ट्रायंगल को ही हमने अभी सिमिलर करा है। क्यों? क्योंकि आप देखो अभी आपको ना इसको ये क्वेश्चन देख करके आपको पता लगाना है जो कौन से दो ट्रायंगल को आपको सिमिलर करना है, ठीक है। तो हमने इन्हीं दोनों ट्रायंगल को क्यों लिया है, क्योंकि देखो पी एम का स्क्वायर, देखो पी एम एक अभी एक ही पी एम लो इसमें से, पी एम और क्यू एम, पी एम और क्यू एम ये दोनों साइड मिला करके कौन सा ट्रायंगल बन गया, क्यू एम पी, इसलिए मैंने क्यू एम पी लिया है। और उसके बाद एम आर भी है, तो एक तो पी एम, दो पी एम है तो एक पी एम और एम आर, यानी कि ये वाला ट्रायंगल। तो इसलिए यही दोनों ट्रायंगल को हमें सिमिलर करना है। ये चीज़ आप ध्यान से देखना जो कौन से दो ट्रायंगल को हमें सिमिलर करना है, तो वो आपको क्वेश्चन से ही पता चल जाएगा। तो सबसे पहले दो पी एम है, तो देखो ये पी एम तो है कॉमन है इन दोनों ट्रायंगल में, इन दोनों ट्रायंगल में दोनों में पी एम है, और क्यू एम, तो क्यू एम ये रहा, यानी कि ये वाला ट्रायंगल हो गया क्यू एम पी और एम आर, एम आर तो यानी कि ये आर एम पी, ये वाला दो ट्रायंगल हो गया, ठीक है। तो अगर ये दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर है तो हम क्या लिख सकते हैं, इसके जो साइड का रेशियो होता है आपस में प्रोपोर्शनल होता है, तो इसको मैं लिख सकता हूं Q M, Q M by R M लिख सकता हूं, Q M by R M equal to Q M by R M equal to, देखो इसको तो वैसे मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ Q M by R M भी लिख सकता हूँ, लेकिन इसमें देखो आप इसे मत लिखो, ऐसे लिखोगे तो फिर कंफ्यूजन हो जाएगा। कैसे देखो इसमें क्या करना है आपको, ये जो दिया हुआ है ना शो that, ये जो शो that दिया हुआ है इसी को थोड़ा सा सॉल्व कर लो, इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लोगे तो आपको पता चल जाएगा। देखो अगर मैं इसको कैसे लिखूं, अगर मैं इसको ऐसे लिखूं पी एम, देखो अगर मैं इसको ऐसे लिखूं Q M by P M equal to, यहां पर मैं लिख देता हूं पी एम बाय एम आर, ठीक है। देखो ऐसे अगर लिखने से, अगर ऐसे लिखोगे आप तो पी एम पी एम को मल्टीप्लाई करोगे तो पी एम का स्क्वायर और Q M into M R हो जाएगा ना ऐसे। तो अभी आपको सो तो ये करना, लेकिन आपको माइंड में ऐसे रखना है, आपको ये फॉर्म में लाना है। ये फॉर्म अगर आप ले आए तो आपको ये क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा, इजीली सॉल्व हो जाएगा। तो अब देखो आपको अगर ये दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर है तो आप तो ये फॉर्म तो लिख ही सकते हो, क्योंकि देखो ये जो क्यू एम है, ये क्यू एम ऊपर वाले ट्रायंगल का पार्ट है क्यू एम पी का, तो आप लिख दो यहाँ पर क्यू एम, क्यू एम, और बाय में देखो पी एम कर रहा तो पी एम ये नीचे वाले पार्ट का है, तो यहाँ पर लिख दिया मैंने पी एम, ठीक है। ये इस ट्रायंगल का देखो एक तो ये ट्रायंगल हो गया क्यू एम ऊपर वाले ट्रायंगल का, और ये जो पी एम है ये नीचे वाले ट्रायंगल का पार्ट मैंने ले लिया। पी एम तो कॉमन है, दो बार लिखेंगे हम, तो इसलिए देखो ये क्यू एम ऊपर वाले ट्रायंगल का पार्ट लिखा, साइड लिख दिया, और ये जो पी एम है नीचे वाले ट्रायंगल का मैंने साइड लिख दिया, ठीक है। उसके बाद इसके इक्वल करना पड़ेगा। देखो इसके इक्वल में क्या है, देखो पी एम, पी एम जो है फिर से ये ऊपर वाले ट्रायंगल का पार्ट ले लिया। अभी जो पी एम मैंने यहाँ पर लिखा है ये नीचे वाले ट्रायंगल का पार्ट लिखा, ठीक है, नीचे वाले ट्रायंगल का साइड लिखा। अब फिर से यहाँ पर देखो पी एम है तो मैं यहाँ पर पी एम लिख देता हूँ, और ये जो पी एम है ऊपर वाले ट्रायंगल का पार्ट है, तो नीचे वाले ट्रायंगल का क्या हो जाएगा, एम आर, मैंने लिख दिया यहाँ पर एम आर, ठीक है। तीनों साइड इसके रेशियो प्रोपोर्शनल होता है, तो रह कौन सा गया, ऊपर वाले ट्रायंगल में ये पी क्यू रह गया है तो मैं पी क्यू लिख देता हूँ, और नीचे वाले ट्रायंगल में पी आर रह गया है, पी आर रह गया है, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा गाइस। आप ऐसे भी कर सकते हो, लेकिन इसमें आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा, इसलिए मैंने क्या करा, थोड़ा सा इसको सॉल्व कर लिया। इसको सॉल्व करने के बाद हमें ये पता चल गया जिसमें कैसे करना है, ठीक है। इसको और भी तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो, जैसे मान लो आप यहाँ पर पी एम है तो ये आप P M by Q M लिख सकते हो, और इक्वल टू यहाँ पर क्या हो जाएगा, M R by P M हो जाएगा। तो इसे भी अगर पी एम पी एम को करोगे तो पी एम का स्क्वायर और Q M into M R हो जाएगा, Q M into M R हो जाएगा। तो आप इस तरीके से भी लिख सकते हो। तो जो आपको समझ में आया, मैंने ऐसे ही लिखा है, तो आप इसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर लिख दिया मैंने। तो अब देखो इसमें क्या करना है, हमें तो बस ये P M by M R तक ही चाहिए, नहीं चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, बस इतना सा ही लिखूंगा। This implies यहाँ पर आ जाएगा Q M by P M, ये तीनों आपस में इक्वल है, तो मैं, मुझे सिर्फ दो से ही इसका आंसर सॉल्व हो जा रहा है, तो मैं सिर्फ दो ही लूंगा, एम आर, ठीक है। अब इसे क्या करो आप क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दो, ठीक है। तो P M into P M के हो जाएगा P M into P M equal to Q M into M R, ठीक है। तो अब ये P M into P M कितना हो जाएगा, पी एम का, पी एम का स्क्वायर हो जाएगा equal to Q M multiply M M R हो गया, ठीक है। और यही क्या करना था आपको, प्रूव करना था, तो यहाँ पर प्रूव्ड। इस तरह के क्वेश्चन में गाइस ऐसे ही होता है, हेंस प्रूव्ड। इस तरह के क्वेश्चन में आपको क्या करना है, बस यहाँ पर थोड़ा सा सॉल्व करके आपको माइंड में लिख लेना है, ये आपको क्वेश्चन में नहीं करना, बस माइंड में आपको सोचना है इसको मैं कैसे करूँ ये फॉर्म आ जाए। तो मैंने सोचा ऐसे करने से ये फॉर्म आ जाएगा, या फिर ऐसे करने से भी ये आ जाएगा, तो आप ये भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो अगर ऐसा लिखना है तो देखो P M by Q M है, तो ये पी एम जो है बड़े वाले ट्रायंगल का पार्ट हो गया, सॉरी छोटे वाले ट्रायंगल का पार्ट हो गया, और ये बड़े वाले ट्रायंगल का पार्ट हो गया। तो इस फॉर्म में मैंने इसलिए नहीं लिखा क्योंकि देखो इसमें पहले ट्रायंगल क्यू एम पी है, क्यू एम पी है, अगर मैं पहले ट्रायंगल आर एम पी लेता, आर एम पी लेता तब ये वाला पार्ट में लिखता, क्योंकि देखो पहले पी एम है तो पहले पी एम लिखा इस वाले ट्रायंगल का पार्ट, और उसका नीचे में क्यू एम है तो क्यू एम है तो ये ऊपर वाले ट्रायंगल का पार्ट। लेकिन मैंने क्या कर रखा, पहले ये ट्रायंगल लिख रखा है, इसलिए मैंने इस फॉर्म में करा है, ठीक है। तो I hope आपको ये इजीली क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका सोल्यूशन जरूर बताऊंगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।